गुड मॉर्निंग आप सभी को। आज का बाजार कैसा रहेगा? आज का बाजार एक लेवल से बहुत ही तगड़ा गिरेगा। Nifty50 के अंदर 525 पॉइंट का गिरावट देखने को मिलेगा और Bank Nifty के अंदर 1600 पॉइंट का गिरावट देखने को मिलेगा। जी हाँ, मैं आप लोगों को एक ऐसा लेवल बताऊंगा जहां से आज के दिन आप लोगों को तगड़ा गिरावट देखने को मिल सकता है। तो पहले हम यहां पर पोस्ट बाजार को एनालिसिस करेंगे और उसके बाद Nifty50 और Bank Nifty के चार्ट के ऊपर जाएंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो Nifty50 के अंदर थर्सडे के दिन मंदी देखने को मिला था, 0.11% से हमें मंदी देखने को मिला। फिन निफ्टी की बात करेंगे तो 0.27% से हमें तेज़ी देखने को मिला। मिड कैप निफ्टी की बात करेंगे तो 0.24% से हमें तेज़ी देखने को मिला। सेंसेक्स की बात करेंगे तो 0.14% से हमें मंदी देखने को मिला। Bank Nifty की बात करेंगे तो 0.18% से हमें तेज़ी देखने को मिला। डाउजन्स की बात करेंगे तो 0.70% से हमें मंदी देखने को मिला। नैस्डैक की बात करेंगे तो 2.47% से हमें मंदी देखने को मिला। यानी कि ओवरऑल डेटा से हमें यह पता लग रहा है जो आज के दिन बाज़ार यानी कि Nifty50 और Bank Nifty gap up opening हो सकती है। जी हाँ, मैं आप लोगों को चार्ट के ऊपर ले चलता हूँ। तो देखिए, अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा फ्री वाला Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो जाकर के ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक आप लोगों को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लस चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएगा। अगर आप लोगों को मेरा कोर्स चाहिए या फिर और भी कुछ चाहिए तो आप लोग मेरा Telegram चैनल ज्वाइन कर लीजिए, आप लोगों को फुल डिटेल Telegram के ऊपर मिल जाएगा। तो पहले हम चलते हैं Nifty50 के चार्ट के ऊपर और उसके बाद जाएंगे हम Bank Nifty के चार्ट के ऊपर। तो यहाँ पर आप लोगों के सामने Nifty50 का चार्ट है और यहाँ पर जो टाइम फ्रेम लगा हुआ है 1 आवर का टाइम फ्रेम लगा हुआ है। तो पहले हम चलते हैं 5 मिनट के टाइम फ्रेम के ऊपर। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने यहाँ पर 5 मिनट का जो टाइम फ्रेम है उसको लगा दिया है। यहाँ पर क्लियर कट आप लोगों को दिख रहा होगा। और यहाँ पर देख सकते हैं जो थर्सडे के दिन जो क्लोजिंग दिया है, इंपॉर्टेंट लेवल के पास क्लोजिंग दिया है, जो कि लेवल है 23,559 का।
अब क्या Nifty50 के अंदर तगड़ा गिरावट देखने को मिलेगा या तो फिर तगड़ा अपसाइड का रैली देखने को मिलेगा, इसे जानने के लिए हम जाएंगे वनडे के चार्ट के ऊपर। तो यहाँ पर आप लोगों के सामने वनडे का चार्ट लगा हुआ है। फटाफट से आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दें। आप लोग लाइक बिल्कुल भी नहीं करते हो, लाइक करना भूल जाते हो, पता नहीं क्या होता है आप लोगों को लाइक करने से। तो देखिए लाइक करने से सिर्फ हमें मोटिवेशन मिलता है। अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन के नोटिफिकेशन पर क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूले, ज़रूर क्लिक कर लेना। अगर आप लोग बेल आइकन के नोटिफिकेशन पर क्लिक नहीं करते हो तो मेरे आने वाले वीडियो आप तक नहीं पहुंच पाती है। तो आप लोग ज़रूर से ज़रूर बेल आइकन के नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लेना। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो थर्सडे के दिन जो वन डे का जो कैंडल यहाँ पर फॉर्मेशन हुआ है, इससे क्या हमें इंडिकेशन मिल रहा है, यहाँ पर देख सकते हो क्या ये यहाँ पर बॉटम फील हुआ है। तो यहाँ पर देखिए भाई मेरे, यहाँ पर अभी कुछ भी कंसीडर नहीं कर सकते हैं। बॉटम कब यहाँ पर कंसीडर करेंगे, Nifty50 जब इस लेवल के नीचे जाती है, जो कि लेवल है आप लोगों के सामने है ये वाला लेवल, एग्जैक्ट लेवल की बात करेंगे तो ये वाला लेवल होगा, जो कि लेवल होगा 23,336 का। जब तक Nifty50 इस लेवल के ऊपर नहीं जाती है तब तक हम यहाँ पर बॉटम को कंसीडर नहीं करेंगे, ठीक है। अब एग्रेसिव बाई साइड की तरफ कब जाएंगे, तो एग्रेसिव बाई साइड की तरफ जाएंगे इस लेवल के ऊपर, जो कि लेवल है 23,877 का। एग्रेसिव सेल साइड की तरफ जाएंगे 23,336 के नीचे ही जाएंगे, यानी कि सेल साइड की तरफ, पुट साइड की तरफ, बाई साइड की तरफ, यानी कि कॉल साइड की तरफ, ठीक है। जब तक इस रेंज में कामकाज करती है Nifty50, हमें यहाँ पर न्यूट्रल रहना है, यानी कि एक ही स्ट्रेटजी को फॉलो करना है, buy on dip sell on rise. ये तो क्लियर हो गया। अब चलिए मैं आप लोगों को ले चलता हूँ पाँच मिनट के टाइम फ्रेम के ऊपर, वहाँ पर देख लेते हैं आज के दिन के लिए ट्रेड करने के लिए कौन-कौन सा लेवल इंपॉर्टेंट रह सकती है इंट्राडे के बेस के ऊपर। तो यहाँ पर आप लोगों के सामने पाँच मिनट का टाइम फ्रेम लगा हुआ है, बिल्कुल ध्यान से देखना, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। जो लोग स्किप करते हो ऐसे लोगों का मार्केट के अंदर कुछ भी नहीं बनने वाला। तो यहाँ पर ध्यान से देखना, कोई भी जल्दबाजी नहीं है, कोई भी हड़बड़ी नहीं है, बार-बार कहता हूँ। तो देखिए Nifty50 के अंदर जो इम्पोर्टेंट रजिस्टेंस है 23,674 का लेवल है। मान लीजिए कि अगर आज के दिन Nifty50 इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो क्या यहाँ पर कॉल की एंट्री लेना चाहिए या फिर यहाँ पर ट्रेड को अवॉइड करना चाहिए। तो ध्यान से समझना मेरी बातों को। अगर आज के दिन Nifty50 इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो आप लोगों को यहाँ पर बिल्कुल भी हड़बड़ी के अंदर कॉल की एंट्री नहीं लेना है, क्योंकि इसके पीछे लॉजिक है। अगर आप लोग यहाँ पर कॉल की एंट्री ले लेते हो तो आप लोग यहाँ पर ट्रैप के अंदर फंस सकते हो, क्योंकि इसके पीछे लॉजिक है। लॉजिक आप लोगों के सामने है, देख सकते हो। जब भी इस लेवल के पास आई है Nifty50, एक करेक्शन देखने को मिला है। तो अगर आज के दिन Nifty50 इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो यहाँ से हमें एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर आप लोगों को जो अपॉर्चुनिटी होगा वो होगा पुट बाइंग करने का। पुट कैसे बाई करना है, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जो यहाँ पर पहला 15 मिनट का कैंडल अगर यहाँ पर बियरिश कैंडल बना देती है तो आप लोगों को इसके लो को यहाँ पर मार्क कर लेना है और उसके बाद आप लोगों को पाँच मिनट के टाइम फ्रेम के ऊपर आ जाना है। जब पाँच मिनट का कैंडल बनेगा, पंद्रह मिनट का कैंडल बनने के बाद जो नौ पंद्रह से लेकर के नौ तीस तक का जो कैंडल बनेगी, उसके बाद जो पाँच मिनट का कैंडल बनेगा, अगर इसके लो के नीचे क्लोजिंग दे देती है तो यहाँ पर पुट बाई कर सकते हो। पहला टारगेट आप लोगों का ये वाला लेवल रह सकता है, जो कि लेवल होगा तेईस हज़ार पाँच सौ उनसठ का, जो कि थर्सडे का क्लोजिंग है। अगर ये लेवल ब्रेक कर जाती है तो दूसरा जो टारगेट होगा वो होगा ये वाला लेवल, जो कि लेवल होगा तेईस हज़ार चार सौ अस्सी का। तीसरा जो टारगेट होगा वो होगा ये वाला लेवल, जो कि लेवल होगा तेईस हज़ार तीन सौ चौवन का। अगर ये लेवल ब्रेक कर जाती है तो सीधा जो टारगेट होगा आप लोगों का तेईस हज़ार दो सौ नब्बे का। अगर तेईस हज़ार दो सौ नब्बे का लेवल ब्रेक कर जाती है तो अगला जो टारगेट होगा तेईस हज़ार एक सौ बयालीस का। अगर तेईस हज़ार एक सौ बयालीस का लेवल ब्रेक कर जाती है तो सीधा जो लेवल होगा वो होगा तेईस हज़ार का, ठीक है। तो यहाँ से हमें पाँच सौ पच्चीस पॉइंट का गिरावट देखने को मिल सकता है Nifty50 के अंदर, ठीक है, जो जैसा कि मैंने आप लोगों को वीडियो के शुरू में कहा था, ठीक। अब यहाँ पर दूसरा कंडीशन क्या रह सकती है, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद अगर यहाँ पर 45 मिनट के अंदर अंदर इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आती है और उसके बाद 10 बजे के बाद अगर इसके हाई के ऊपर क्लोजिंग दे देती है तो आप लोग यहाँ पर कॉल बाई कर सकते हो, वो भी कम क्वांटिटी के साथ, क्योंकि अभी कॉल बाइंग करना रिस्की रह सकता है। तो यहाँ पर ज़्यादा लंबा टारगेट भी नहीं रखना है। तो पहला टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है, जो कि लेवल होगा तेईस हज़ार सात सौ चालीस का। सिर्फ एक टारगेट के लिए आप लोग इजीली जा सकते हैं कॉल साइड की तरफ, वो भी कम क्वांटिटी के साथ। अब मान लीजिए कि अगर आज के दिन Nifty50 यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है तो क्या करना चाहिए। तो यहाँ पर लॉजिक समझने वाली बात है, अगर यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है और फ्लैट खुलने के बाद अगर यहाँ पर 15 मिनट का कैंडल बुलिश कैंडल बना देती है या फिर बियरिश कैंडल बना देती है, इससे हमें कोई भी मतलब नहीं है। आप लोगों को क्या करना है, इसके हाई को लो को मार्क कर लेना है और उसके बाद नेक्स्ट कैंडल पाँच मिनट का बनेगी। अगर इसके हाई के ऊपर क्लोजिंग दे देती है तो कॉल बाई कर सकते हो, या फिर इसके लो के नीचे क्लोजिंग दे देती है तो आप लोग यहाँ पर पुट बाई कर सकते हो। दोनों ही कंडीशन में यहाँ पर हंड्रेड पॉइंट टारगेट के लिए आप लोग इजीली जा सकते हो, ठीक है। अब मान लीजिए यहाँ पर फ्लैट खुलने के बाद अगर यहाँ पर एक ही कैंडल के अंदर इस लेवल के पास आ जाती है तो क्या करना चाहिए, जो कि लेवल है तेईस हज़ार चार सौ अस्सी का। अगर एक ही कैंडल के अंदर इस लेवल के पास आती है तो यहाँ पर दो कंडीशन होगा। दो कंडीशन, पहला कंडीशन क्या होगी, जब इस लेवल के पास आएगी दस बीस पॉइंट ऊपर नीचे यहाँ पर बफर लगा करके चलना है, यानी कि माइनस प्लस, ठीक है। और उसके बाद अगर यहाँ पर एक बुलिश कैंडल का फॉर्मेशन ले लेती है और नेक्स्ट कैंडल अगर इसके हाई के ऊपर क्लोजिंग दे देती है तो यहाँ पर कॉल बाई कर सकते हो, बेस्ट अपॉर्चुनिटी होगा और टारगेट यहाँ पर जो कि थर्सडे का क्लोजिंग है, ठीक है। दूसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, यहाँ पर इस लेवल के पास आती है, इस लेवल को ब्रेकडाउन भी कर देती है, अगेन इस लेवल से रिट्रेसमेंट ले लेती है, अगेन ये जो लो बनेगा इसके लो के नीचे क्लोजिंग दे देती है, तो बेस्ट अपॉर्चुनिटी होगा यहाँ पर पुट बाइंग करने का। और सीधा टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रहेगा तेईस हज़ार तीन सौ चौवन का। अगर ये लेवल ब्रेक कर जाती है तो आप लोगों को तगड़ा गिरावट देखने को मिल सकता है Nifty50 के अंदर। अब मान लीजिए कि अगर आज के दिन Nifty50 इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है, जो कि लेवल है तेईस हज़ार चार सौ अस्सी का, या फिर इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है तेईस हज़ार तीन सौ चौवन का लेवल है। अगर दोनों ही कंडीशन में यहाँ पर इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुलती है या फिर इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुलती है तो आप लोगों को यहाँ पर हड़बड़ी के अंदर पुट की एंट्री नहीं लेना है, यहाँ पर वेट करना है रिट्रेसमेंट का, ठीक है। अगर इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आती है और ये जो पहले का लो बनेगा अगेन इस लो के नीचे क्लोजिंग दे देती है, तब तो पुट बाई कर सकते हो, अदरवाइज यहाँ पर पुट नहीं बाई कर सकते हो। अगर इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है तो यहाँ पर दो कंडीशन होगा। अगर यहाँ पर 30 मिनट के अंदर अंदर इस लेवल पर दोबारा रिट्रेस करने आती है और ये जो पहले का लो बनेगा अगेन इस लो के नीचे क्लोजिंग दे देती है तो पुट बाई कर सकते हो, टारगेट यहाँ पर 100 पॉइंट तक का रह सकता है, ठीक है। या फिर दूसरा जो कंडीशन होगा, गैप डाउन खुलने के बाद अगर यहाँ पर पहला ही कैंडल यहाँ पर बुलिश कैंडल बना देती है तो इसको कुछ भी नहीं करना है। नेक्स्ट कैंडल यहाँ पर बनाती है, इसको भी कुछ नहीं करना है, ठीक है। नेक्स्ट कैंडल को क्या करना है, इसके हाई को लो को दोनों को मार्क कर लेना और उसके बाद जब थर्ड कैंडल बनेगा इसके हाई के ऊपर क्लोजिंग दे देती है तो कॉल बाई कर सकते हो। अगर इसके लो के नीचे क्लोजिंग दे देती है तो पुट बाई कर सकते हो। ये दोनों ही कंडीशन में कॉल या पुट के चक्कर में यहाँ पर हंड्रेड पॉइंट टारगेट के लिए आप लोग ईजिली जा सकते हो। ध्यान में रखना, जब तक हमारे कंडीशन को यहाँ पर सर्टिफाई नहीं करेगी तब तक हम यहाँ पर ट्रेड सेटअप को नहीं बनाएंगे। हमारे कंडीशन को यहाँ पर सर्टिफाई करेगी, हम यहाँ पर ट्रेड सेटअप को बनाएंगे, ठीक है। अब चलिए अब हम चलते हैं Bank Nifty के चार्ट के ऊपर, वहाँ पर देख लेते हैं आज के दिन आप लोगों को किस तरीके से कामकाज करना है Bank Nifty के अंदर। तो आप लोगों के सामने Bank Nifty का चार्ट है भाई मेरे, यहाँ पर क्लियर कट आप लोग देख सकते हो और देख सकते हो जो थर्सडे के दिन जो क्लोजिंग दिया वो दिया पचास हज़ार दो सौ उनतालीस के ऊपर क्लोजिंग दिया। अब यहाँ पर लॉजिक समझने वाली बात है, पहले चलते हैं हम वनडे के चार्ट के ऊपर। तो यहाँ पर आप लोगों के सामने वनडे का चार्ट लगा हुआ है, यहाँ पर क्लियर कट देख सकते हो। हम यहाँ पर चार्ट को जो है क्लियर कर देते हैं ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आए। तो यहाँ पर जो कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है तो यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर कुछ लग रहा है Bank Nifty के अंदर कि यहाँ पर हमें बॉटम फील होते को दिख रहा है, ठीक है। तो क्या यहाँ पर हम कंसीडर कर सकते हैं कि यहाँ पर अब रिवर्सल देखने को मिलेगा? देखिए रिवर्सल कब हम यहाँ पर कंसीडर कर सकते हैं, जब Bank Nifty इस लेवल के ऊपर आती है जो कि लेवल है पचास हज़ार आठ सौ तिरानवे का, ठीक है। अगर इस लेवल के ऊपर जाती है Bank Nifty आज के दिन तो आप लोगों को Bank Nifty यहाँ तक जाता हुआ दिख सकता है, जो कि लेवल है इक्यावन हज़ार तीन सौ पचासी का, ठीक है। एग्रेसिव हम जो जाएंगे यहाँ पर कॉल साइड की तरफ, वो जाएंगे इक्यावन हज़ार तीन सौ पचासी के ऊपर ही, और एग्रेसिव सेल साइड की तरफ जो जाएंगे वो जाएंगे इस लेवल के नीचे ही, जो कि लेवल है आप लोगों के सामने है उनचास हज़ार आठ सौ का लेवल है। जब तक बैंक निफ्टी इस लेवल के नीचे नहीं जाती है, हम यहाँ पर एग्रेसिव सेल साइड की तरफ यानी कि पुट साइड की तरफ नहीं जाएंगे। जब तक इस रेंज के अंदर कामकाज करती है हम यहाँ पर न्यूट्रल रहेंगे, यहाँ पर स्ट्रेटजी को फॉलो करेंगे, buy on dips sell on rise. Buy on dips का मतलब क्या होता है, अगर यहाँ पर आएगी इस सपोर्ट के पास तो हम यहाँ पर कॉल बाय करेंगे, या फिर इस रेजिस्टेंस के पास आएगी तो यहाँ पर सेल करेंगे यानी कि पुट बाय करेंगे। जब तक रेंज के अंदर कामकाज करेगी यहाँ पर इसी स्ट्रेटजी को फॉलो करेंगे। अब चलिए देख लेते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम के ऊपर जो आज के दिन आप लोगों को किस तरीके से कामकाज करना है इंट्राडे के बेस के ऊपर। तो आप लोगों के सामने पाँच मिनट का टाइम फ्रेम लगा हुआ है। अब यहाँ पर समझने वाली बात है, लॉजिक समझना जरूरी है। अगर यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर कौन सा पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है भाई मेरे, यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ पर इंट्राडे के बेस के ऊपर बात कर रहा हूँ। यहाँ पर अगर देखा जाए तो डब्लू पैटर्न है भाई मेरे। तो डब्लू पैटर्न को अब हम कब कंसीडर करेंगे, वो करेंगे इस लेवल के ऊपर ही, जो कि लेवल होगा यहाँ पर पचास हज़ार तीन सौ सतहत्तर का, ठीक है। मान लीजिए मान लीजिए कि अगर आज के दिन बैंक निफ्टी इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो क्या यहाँ पर हमें कॉल की एंट्री लेना चाहिए? बिल्कुल लेना चाहिए। कैसे लेना चाहिए? गैप अप ओपनिंग लेने के बाद अगर यहाँ पर 30 मिनट के अंदर अंदर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आती है 10-20 पॉइंट ऊपर या फिर 10-20 पॉइंट नीचे, ठीक है, यहाँ तक आती है, रिट्रेसमेंट करने आती है। रिट्रेसमेंट करने का अगर यहाँ पर 20-30 पॉइंट अगर नीचे चले जाती है, 50 पॉइंट नीचे चले जाती है, ये कोई बड़ी बात नहीं है बैंक निफ्टी के अंदर, तो यहाँ पर हड़बड़ाना नहीं है, आप लोगों को वेट करना। अगर यहाँ पर नीचे यहाँ तक आ जाती है, अगेन जब इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है तो यहाँ पर कॉल की एंट्री बना सकते हो, ये बेस्ट अपॉर्चुनिटी होगा। और पहला टारगेट आप लोगों का रहेगा ये वाला लेवल, जो कि लेवल होगा पचास हज़ार पाँच सौ अंठावन का। अगर ये लेवल यहाँ पर ब्रेक कर जाती है तो सीधा जो टारगेट होगा वो होगा ये वाला लेवल, जो कि लेवल होगा पचास हज़ार आठ सौ अड़तीस का। अगर ये लेवल भी यहाँ पर ब्रेक कर जाती है तो सीधा जो टारगेट होगा आप लोगों का ये वाला लेवल, जो कि लेवल होगा इक्यावन हज़ार चौवन का। अगर ये लेवल ब्रेक कर जाएगी तो ये लेवल, अगला जो लेवल होगा वो होगा ये वाला लेवल, जो कि लेवल आप लोगों के सामने है, देख सकते हो यहाँ पर इक्यावन हज़ार तीन सौ पचपन का। अगर ये लेवल ब्रेक कर जाती है तो सीधा जो टारगेट होगा वो होगा ये वाला लेवल, जो कि लेवल होगा इक्यावन हज़ार छः सौ चौंसठ का। अगर ये लेवल भी ब्रेक कर जाती है तो सीधा जो टारगेट होगा इक्यावन हज़ार आठ सौ नवासी का, ठीक है। जैसा कि मैंने आप लोगों को वीडियो के शुरू में कहा, जो सोलह सौ पॉइंट का आप लोगों को रैली देखने को मिल सकता है वो इस कंडीशन में आप लोगों को देखने को मिल सकता है। तो देखिए बैंक निफ्टी के अंदर हज़ार पॉइंट पाँच सौ पॉइंट कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है, ये सिंपल सा बात है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आप लोगों को अपना कंडीशन बता दिया, जो कंडीशन यहाँ पर फुलफिल होनी चाहिए, ठीक है। अब मान लीजिए कि अगर आज के दिन Bank Nifty इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग लेने के बाद और इस लेवल के ऊपर सस्टेन नहीं कर पाती है तो क्या करना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर कंडीशन क्या होगी, यहाँ पर टाइम फ्रेम को लगाना यहाँ पर पंद्रह मिनट का, ठीक है। पंद्रह मिनट का जो कैंडल बनेगा बियरिश कैंडल बनेगा, ठीक है। जब देख लेना पाँच मिनट का कैंडल यहाँ पर बियरिश कैंडल बन रही है तो आप लोगों को पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम लगा लेना, यानी कि नौ पंद्रह से लेकर के नौ तीस तक का जो कैंडल बनेगा पंद्रह मिनट का, यानी कि यहाँ पर बियरिश कैंडल बनेगा, ठीक है। और उसके बाद आप लोगों को पाँच मिनट के टाइम फ्रेम के ऊपर आ जाना है। जब नेक्स्ट कैंडल पाँच मिनट का बनेगा और ये जो पंद्रह मिनट का कैंडल बनेगा अगर इसके लो के नीचे <clears throat> closing दे देती है तो आप लोग यहाँ पर पुट बाई कर सकते हो। पहला टारगेट आप लोगों का रहेगा जो कि थर्सडे का क्लोजिंग है। अगर ये लेवल ब्रेक कर जाएगी तो दूसरा जो लेवल होगा वो होगा ये वाला लेवल, जो कि लेवल होगा पचास हज़ार सतहत्तर का। अगर ये लेवल ब्रेक कर जाती है तो सीधा जो टारगेट होगा वो होगा उनचास हज़ार नौ सौ चार का। अगर ये लेवल भी ब्रेक कर जाती है तो सीधा जो टारगेट होगा वो होगा आप लोगों का सीधा उनचास हज़ार पाँच सौ का, ठीक है। अगर ये लेवल भी यहाँ पर ब्रेक कर जाती है तो सीधा जो टारगेट होगा वो होगा उनचास हज़ार का, एक साइकोलॉजी का लेवल होगा, ठीक है। इतने टारगेट के लिए आप लोग इजीली जा सकते हो। हालांकि इतना टारगेट के लिए कोई जाता भी नहीं है, लेकिन यहाँ पर जो मेरा लॉजिक है, जो मेरा व्यू है, वही मैं आप लोगों के साथ शेयर किया हूँ। अब मान लीजिए कि अगर आज के दिन Bank Nifty यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है तो क्या करना चाहिए। अगर यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है और यहाँ पर जो पहला पाँच मिनट का कैंडल अगर बुलिश कैंडल बना देती है, और ये कैंडल ध्यान में रखना, ये कैंडल 200 पॉइंट से ऊपर की नहीं होनी चाहिए, ध्यान में रखना, ठीक है। और नेक्स्ट कैंडल अगर इसके हाई के ऊपर क्लोजिंग दे देती है तो यहाँ पर कॉल बाई कर सकती हो, ठीक है। यानी कि <clears throat> ये लेवल भी यहाँ पर ब्रेक कर जाती है तो यहाँ पर कॉल बाई कर सकते हो। पहला जो टारगेट रहेगा आप लोगों का वो रहेगा पचास हज़ार पाँच सौ अंठावन का, जो कि साइकोलॉजी का रहेगा। लेकिन यहाँ से एक आप लोगों को करेक्शन देखने को मिल सकता है, तो यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हो या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल भी कर सकते हो, ये आप लोगों की मर्जी है। अब मान लीजिए यहाँ पर फ्लैट खुलने के बाद इमीडिएट इस लेवल के पास आ जाती है तो क्या करना चाहिए, जो कि लेवल है पचास हज़ार सतहत्तर का, तो यहाँ पर आप लोगों को वेट करना है, दस बीस पॉइंट पचास पॉइंट ऊपर नीचे यहाँ पर बफर लगा करके चलना है। इस लेवल को टच कर देती है और यहाँ पर अगर यहाँ पर कैंडल बुलिश कैंडल बना देती है और नेक्स्ट कैंडल अगर इसके हाई के ऊपर क्लोजिंग दे देती है तो बेस्ट अपॉर्चुनिटी होगा कॉल बाइंग करने का। पहला टारगेट रहेगा जो कि थर्सडे का क्लोजिंग है, दूसरा टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रहेगा पचास हज़ार तीन सौ सतहत्तर का। अगर ये लेवल ब्रेक कर जाती है तो लास्ट जो टारगेट होगा वो होगा पचास हज़ार पाँच सौ अंठावन का, ठीक है। करेक्ट समझ में आ गया आप लोगों को। अब मान लीजिए कि अगर आज के दिन Bank Nifty इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है, जो कि लेवल है पचास हज़ार सतहत्तर का, अगर इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है तो क्या यहाँ पर पुट की एंट्री बनाना चाहिए या फिर यहाँ पर ट्रेड को अवॉइड करना चाहिए। तो ध्यान से समझना मेरी बातों को। अगर इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है, जो कि लेवल है पचास हज़ार सतहत्तर का, तो आप लोगों को यहाँ पर सिर्फ रिट्रेसमेंट पर ही एंट्री लेना है। गैप डाउन खुलने के बाद अगर इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आती है, कब तक, दस बजे के अंदर अंदर, ठीक है। अगेन जब इसके लो के नीचे अगर क्लोजिंग दे देती है तो पुट बाई कर सकती हो। पहला टारगेट रहेगा उनचास हज़ार नौ सौ चार का। दूसरा टारगेट यहाँ पर सीधा रहेगा उनचास हज़ार छः सौ तिहत्तर का। अगर ये लेवल ब्रेक कर जाती है तो सीधा जो टारगेट होगा उनचास हज़ार पाँच सौ का। अगर उनचास हज़ार पाँच सौ का लेवल ब्रेक कर जाती है तो लेवल होगा उनचास हज़ार तीन सौ चौवन का। उनचास हज़ार तीन सौ चौवन का अगर लेवल ब्रेक कर जाती है तो सीधा जो टारगेट होगा वो होगा उनचास हज़ार का, ठीक है। इतने टारगेट के लिए आप लोग इजीली जा सकते हो। अब मान लीजिए कि अगर गैप डाउन खुलने के बाद, ठीक है, गैप डाउन खुलने के बाद इमीडिएट इस लेवल के पास आ जाती है, जो कि लेवल है उनचास हज़ार चार सौ का, सॉरी माफ़ी चाहता हूँ, उनचास हज़ार नौ सौ का। अगर इस लेवल के पास आ जाती है तो क्या करना चाहिए? तो देखिए ध्यान से समझना मेरी बातों को। अगर इस लेवल को यहाँ पर टच कर देती है और यहाँ पर अगर यहाँ बुलिश कैंडल बना देती है और बुलिश कैंडल बनाने के बाद अगर नेक्स्ट कैंडल इसके हाई के ऊपर क्लोजिंग दे देती है तो यहाँ पर कॉल बाई कर सकती हो। पहला टारगेट रहेगा पचास हज़ार सतहत्तर का, दूसरा टारगेट रहेगा जो कि थर्सडे का क्लोजिंग है पचास हज़ार दो सौ उनतालीस का, तीसरा टारगेट रहेगा पचास हज़ार तीन सौ सतहत्तर का, चौथा टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रहेगा पचास हज़ार पाँच सौ अंठावन का। ये लास्ट टारगेट होगा। यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हो या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल भी कर सकते हो और यहाँ से एक रिवर्स ट्रेड भी बन सकता है, लेकिन यहाँ पर कंडीशन को सर्टिफाई करनी चाहिए। जब इस लेवल के पास आएगी पचास पॉइंट ऊपर नीचे यहाँ पर अब बफर लगा करके चलना। अगर यहाँ पर एक बियरिश कैंडल का फॉर्मेशन हो जाती है और फॉर्मेशन होने के बाद नेक्स्ट कैंडल लो के नीचे क्लोजिंग दे देती है तो यहाँ पर कम क्वांटिटी के साथ पुट बाई कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर रिस्की रह सकता है रिवर्स ट्रेड में एंट्री लेना। ध्यान से सुन लेना मेरी बातों को, हमारे कंडीशन को यहाँ पर सर्टिफाई करेगी तो हम यहाँ पर ट्रेड सेटअप को बनाएंगे, हमारे कंडीशन को यहाँ पर सर्टिफाई नहीं करेगी हम यहाँ पर ट्रेड सेटअप को नहीं बनाएंगे। आप लोगों को मैं बार बार कहता हूँ पूरे वीडियो को देखा करो, जो लोग पूरे वीडियो को नहीं देखते हो तो आप लोगों को मेरा लेवल देखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मेरा लेवल उन्हीं लोगों को कामकाज करके देगा जो लोग पूरा वीडियो को वॉच करता है, लॉजिक बाय लॉजिक समझता है। जैसा मैं लेवल बताता हूँ लेवल पर कैसे काम करना है, लेवल पर किस तरीके से करना है, तो लेवल समझोगे तो पैसा बनाओगे, लेवल को नहीं समझोगे तो पैसा नहीं बनाओगे, गवाओगे, ठीक है। तो आशा करता हूँ निफ्टी फिफ्टी और बैंक निफ्टी की सारे लेवल आप लोगों को परफेक्ट तरीके से समझ में आ गई होगी। अगर आप लोगों को मेरा कोर्स चाहिए या फिर आप लोगों को और भी कुछ चाहिए तो मेरा Telegram चैनल ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक आप लोगों को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, चैनल के अबाउट सेक्शन में भी मिल जाएगा। तो फटाफट से ज्वाइन कर लें और जा करके फुल डिटेल लें और उसके बाद आप लोग कोर्स लें या फिर और कुछ ले ले सकते हो। तो चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। तो फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।